हाई फ्रेंज मैं हूँ शाहिन सेयद, वेलकम टू मैं चैनल, आज हम बनाएंगे खजूर ड्राइफ्रूट रोल, बहुत ही यमी, हेल्डी, शुगर फ्री रेसिपी और खाने में तो ला जवाब है, विंटर स्पेशल रेसिपी है ये, तो वीडियो को पूरा जरूर लाइक कीजेगा, शेयर कीजेगा, और मेरे चानल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, तो यहाँ पर मैंने एक कब भढ़कर खजूर लिया था, खजूर के अंदर की सीद्स मैंने निकाल लिये है, आप चाहे तो पिटेड या सीडलेस खजूर इस्तमाल कर सक की घर में जो ड्राइफरूट्स एवेलेबल है आप वो आट कर सकते, एक टेबल स्पून चॉप करके पिस्ता और एक टेबल स्पून मैंने आप पर खस खस लिया है, यहाँ पर मैं इलाइची का पाउडर आट करूँगी, इससे फ्लेवर एनांस होता है, आप चाहे तो इल बिल्कुल लो मीडियम रखना है, क्योंकि खस-कस बहुत ही जल्दी तेजी से ब्राउन होने लगता है और जलने के चांसे हो सकते हैं, बस एक मिनिट के लिए ही मैंने इसको रोस्ट किया था, हलका सा कलर इसका गोल्डन दिखाई देने लगा था, तो मैंने इसको बाहर नि मिनिट के लिए इसको बराउन नहीं करना है अमने बस थोड़ा सा यह क्रिस्प हो जाएं, उतना ही आपने इसको भून लेना है, बस कुछी देर में जैसे हलके क्रिस्प हो जाएं तो ग्यास का फ्लेम आपने लो कर लेना है और इसको हम बाहर निकाल लेंगे ये दिखिए, तो यह ready है इसको भी हम side में रख देते हैं अब इसी खड़ाई में मैंने एक टेबिल स्पून दुबारा देसी की आट कर लिया है और खजूर जो मैंने mixer में थोड़ा सा coarse grind कर लिया था वो आट कर ले इसको आपने चलाते हुए कुछ देर के लिए भून लेना है बस दो से तीन मिनट के अंदर अंदर ही यह बिलकुल soft हो जाएंगे इतना कि आप इसके roll आराम से त्यार कर सकें और बिलकुल हलवे की शकल में आ जाएगा जैसे अब यह बिखरा बिखरा दिखाई देने लगा है तो आप जैसे जैसे इसको cook करेंगे तो यह melt होने लगेगा और आपस में जुड़ने लगेगा और इस तरह से इसका एक paste सा त्यार हो जाएगा तो यह देखिए यह बिलकुल ready हो गया है अभी बहुत जादा अगर आप cook करेंगे तो यह बहुत ही जो roll है dry dry सा त्यार होगा इसलिए बस एक बार यह इस तरह से soft हो जाए तो gas का flame off कर ले सबसे पहले फिर इसमें roast किया हुआ nuts आट कर ले और ilaichi का powder आट कर ले flavoring के लिए gas का flame इस वक्त off है बस इसको अब हमने अच्छे से 1-2 मिनिट के लिए mix कर लेना है Nuts जो है यह अभी बाहर ही है और बिखरे-बिखरे दिखाय दे रहे तो यह धीरे-धीरे mix हो जाएगा और बिलकुल dough की तरह form हो जाएगा और यह nuts बिलकुल उसके अंदर mix हो जाएंगे अच्छे से तो यह देखें यहां पर यह सब कुछ अच्छे से mix हो गया है और यह बिल्कुल ready है तो इसको अब हम बाहर निकाल लेते हैं इस वक्त यह बहुत गरम है आप इसको अगर touch करेंगे तो हाथ जल सकते हैं तो इसको थोड़ा अपने cool कर लेना है बहुत जादा ठंडा नहीं करेंगे इतना कि आप उसको हाथ लगा कर shape कर सकें इस stage पर आप इसकी बरफी भी बना सकते हैं आप चाहें तो लड़ू भी बना सकते हैं लेकिन मैंने इसको cylindrical shape में लंबा roll किया था तो उसको मैंने इस तरह से press करके फिर इस तरह से roll कर लिया है ताकि उसको cylindrical shape आ जाए तो उसको अच्छे से पहले shape कर लेते हैं अब यहाँ पर जो मैंने roast करके खस-खस और chop किया वा पिस्ता लिया था उसके उपर उसको मैंने roll कर लिया है ताकि उपर से यह देखने में अच्छा लगे side से भी हर तरफ से इसको हमने coat कर लेना है इस तरह से press कर ले ताकि उसके उपर वो stick हो जाए क्योंकि यह roll अभी भी गरम ही है तो इसके उपर यह बहुत जल्दी आराम से stick हो जाएगा बस एक बार यह त्यार हो जाए roll इस तरह से तो मैंने यहाँ पर एक butter paper का इस्तावाल किया है आपके पस paper available नहीं है तो आप इसको इसी तरह fridge में रखके set कर सकते हैं रोल को directly लेकिन मैंने आपे butter paper लिया था और इसके अंदर जैसे हम chocolate को roll करते हैं उसी तरह से roll करके दोनों side से उसको tightly मैंने seal करके pack कर लिया था यह देखे कुछ ऐसे बस अब table के उपर थोड़ा सा उपर से finishing देने के लिए बहुत जादा दबाना नहीं है आपने इससे shape खराब हुजाएगा roll का और इसको fridge में रख दे मैंने freezer में रख दिया था उपर आदे घंटे के लिए आप चाहें तो आप इसको नीचे fridge में भी रख सकते हैं एक घंटे के लिए रख दे और यह त्यार हो जाएंगे तो यहाँ पर मैंने इसको आदे घंटे के बाद freezer में से बाहर निकाल लिया है और इसको हम बाहर निकाल लेते हैं paper निकाल लेंगे इसमें से और इसको फिर हमने रोल में इस तरह से cut कर लेना है तो यह दिखे आप देख सकते हैं अंदर dry fruits जो हमने add किये थे वो इस तरह से clearly दिखाए दे रहे हैं और side से जो हमने coat किया था खस-खस से उसे यह देखने में बहुत ही अच्छा लग रहा है तो आप इसको इस तरह से cut करके रख लिए आप इसको बहार ही रख सकते हैं महीना बर आप इसको relish कर सकते हैं यह जल्दी खराब भी नहीं होता है और dry fruits खाना winter में बहुत ज़रूरी है खजूर के बहुत अपने फाइदे हैं इससे iron content काफी बढ़ता है तो ज़रूर ट्राइ कीजेगा शुगर फ्री रेसिपी है लाइक कीजेगा शेर कीजेगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा थैंक यू सो मच पर वाचिंग मैं वीडियो तेक गुट केर बाई